Hi everyone, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है JavaScript का पार्ट 84। इसके अंदर हम देखेंगे आपका JavaScript के अंदर resize by and resize to के मेथड के बारे में, ये दोनों मेथड्स कैसे वर्क करते हैं, theory and practical guys. And जैसे कि गाइस मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया JavaScript की फुल tutorial की सीरीज चल रही है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख भी सकते हैं। एंड आपको मेरे किसी भी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके आप अपने डाउट को पूछ भी सकते हैं गाइस। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं इन दोनों मेथड्स के बारे में थोड़ा सा। तो मैंने इंट्रोडक्शन रखा है यहाँ पे। The resizeTo method is used to resize a window to the specific width and height. Simple इस लाइन में आप समझ पा रहे होंगे जो हमारी विंडो है, जैसे प्रीवियस कुछ वीडियोस में मैंने आपको विंडो समझाया, हम किसको बोलते हैं, हम ब्राउजर को बोलते हैं। उस ब्राउजर की हाइट एंड विड्थ को हमें सेट करना है, ओके, रिसाइज करना है it means. तो हम इसका यूज कर सकते हैं resizeTo का मेथड के। बट इसमें होगा क्या, resizeTo में होता क्या है कि अगर जो भी हम वैल्यू देते हैं, ओके, जिस भी हम वैल्यू को देते हैं कि लाइक 100 या 200 या 300, तो वो उतनी ही गेट करता है और उसी हिसाब से हमारे बॉक्स को, it means कि ब्राउजर को सेट कर देता है। बट बात करें इसके बाद में नेक्स्ट, ओके, जैसे कि हमारे को यहाँ पे 100 दिया, ठीक है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि मैंने ब्राउजर ओपन करा बाय डिफॉल्ट वो 100 बाय 100 का था। मैं चाहता हूं कि वो 250 बाय 250, it means कि 250 बाय 250 का हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे आपका resizeTo method को, ओके। अब इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे resizeBy को। The resizeBy method in HTML window is used to resize a window by the specific amount relative to its current size. It means यहाँ पे आपने देखा होगा प्रीवियस वाले में मैंने आपको रिलेटिव सिखाया था कि लाइक कि बताया था कि बाय वाला ऑप्शन किस तरीके से वर्क करता है, मूव बाय। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे सपोज मैंने मेरा जो पॉपअप है, it means कि मेरा जो ब्राउजर है वो बाय डिफॉल्ट 100 बाय 100 से ओपन हो रहा है, बट मैं चाहता हूं उसको कि वो 150 बाय 150 हो जाए, बट वो ऐसा होगा नहीं। क्यों? क्योंकि जब हम resizeBy को यूज करते हैं ना, तो वो बाय डिफॉल्ट में क्या करेगा, जो भी उसकी वैल्यू होगी ब्राउजर की उसके अंदर वो एड ऑन करेगा। That's why आप यहां पे देख रहे होंगे कि यहां पे हुआ क्या, यहां पे हमारा 100 बाय 100 का था बाय डिफॉल्ट, बट हमें चाहिए था 150 बाय 150 का। तो यहां पे उसने क्या करा, 100 प्लस 150 को 250 कर दिया। ये है यहाँ पे, ठीक है। ये दोनों मेथड्स किस तरीके से वर्क करते हैं, चलिए इन दोनों को मैं प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। तो यहाँ चलते हैं अपने एडिटर पे। सो गाइस, एडिटर पे आने के बाद सबसे पहले आप देखेंगे मैंने एक फाइल बना रखी है part 84 JavaScript resize by and resize to.html। ये सेम फोल्डर होने वाला है जिसके अंदर पूरा कोर्स कवर करा है हमने। एंड यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे मैंने प्रीवियस वाली क्लास में जो मैंने आपको पढ़ाया था वही रखा हुआ है यहाँ पे, ओके, बाय डिफॉल्ट, ठीक है। यहाँ पे यूआरएल नहीं है। एंड यहाँ पे विड्थ दे रखी है, हाइट दे रखी है, लेफ्ट एंड टॉप, ओके। इसका क्या आउटपुट निकल रहा है वो अगर आपको मैं दिखाऊं ब्राउजर पे, तो यहाँ पे विंडो है, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूं ऐसा कुछ, ठीक है। इस पे करेंगे क्लिक, क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए कितना छोटा सा आपको विंडो देखने को ये मिल रहा है। It means कि ब्राउजर आपको देखने को मिल रहा है ओपन करके, ठीक है।
अब मैं चाहता हूं ये जो आपको दिख रहा है ना विंडो, अब इसका साइज हम चेंज कर सके। तो चेंज करने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे एक बटन बनाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक बटन लेंगे, इस बटन का नाम चेंज कर दूंगा मैं, इसका कर दूंगा रिसाइज, ठीक है। एंड रिसाइज के बाद में यहाँ पे विंडो जो हमारा यहाँ फंक्शन है उसका भी नाम चेंज करके एक नया फंक्शन बनाना होगा हमें। तो यहाँ पे हम बनाएंगे एक नया फंक्शन, ये देखिए फंक्शन, ये देखिए फंक्शन डिफाइन करा मैंने। एंड इसके अंदर हम क्या करेंगे, my window जो है, it means कि जो हमने ऊपर डिफाइन करा है वेरिएबल अभी, उसको हम यहाँ पे करेंगे यूज। तो मैं my window dot resize, ठीक है, इस रिसाइज के अंदर resizeTo वाले को सबसे पहले आपको मैं बता रहा हूं। तो यहाँ पे मैं 400, यहाँ पे हम 400 बाय 400 करना चाहते हैं इसको, ठीक है। इतनी चीज मैंने कर दी। मैं करूंगा सेव एंड सेव करने के बाद यहां चलेंगे, यहां पे आने के बाद में आप देखेंगे दो बटन मेरे को यहां पे विजिबल हो भी रहे हैं। सबसे पहले मैं क्लिक करूंगा तो यहां पे हमारा एक न्यू ब्राउजर आपका ओपन हो चुका है। अब क्या चाहते हैं हम, इसका विड्थ एंड हाइट को सेट करना। तो यहां पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा रिसाइज पे, तो रिसाइज पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए इसकी विड्थ प्लस हाइट यहां पे इंक्रीज हो गई है। ओके, कैसे? क्योंकि यहां पे हमने फंक्शन पे इसको बताया कि लाइक सबसे पहले वो क्या करे, इस वेरिएबल के अंदर इसकी हाइट 400 बाय 400 कर दे। अगर आप चाहते हैं इसको और इंक्रीज करना तो 600 बाय 600 कर लें, जो भी आपको देना है वो दे सकते हैं आप। तो यहां पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं इसको क्लोज करूंगा, then वापस आएंगे, यहां करेंगे क्लिक, क्लिक करने के बाद यहां आएंगे तो देखिए आप देख रहे हैं, तो ये चीज आप समझ गए कि किस तरीके से ये चलता है। अब इसी के अंदर आपके पास में ऑप्शन होता है बाय का, ठीक है, जो बाय वाला आपने प्रीवियस में भी सीखा था और यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं कि जो एड ऑन कर देता है इसके अंदर। अगर मैं बाय वाले को यूज करना चाहता हूं तो देखिए मैं बाय वाले के लिए क्या करता हूं कि बाय वाले के लिए 300 बाय 300 करना चाहता हूं, ठीक है। अभी हमारा बाय डिफॉल्ट क्या है वो देखो आप, यहाँ पे 200 बाय 200 है, ठीक है। It means कि ये एड ऑन करने का काम करता है। तो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिसाइज बाय करने के बाद 500 का हो जाएगा। तो मैं यहाँ करूंगा सेव एंड सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे, यहाँ करेंगे क्लिक, क्लिक करने के बाद आप देखेंगे 200 बाय 200 दिख रहा है आपको अभी। इसके बाद जैसे ही resize window पे क्लिक करूंगा मैं, ये हो जाएगा आपका 500 का। ओके, अगर आप बात करें रियल एक्चुअल में ये कितना होता है आपका 300 बाय 300, अगर मैं यहाँ पे इसको कर दूं 300 बाय 300 जिससे कि एक अंदाजा मिल सके आपको, तो यहां चलेंगे, यहां पे आने के बाद यहां ओपन करेंगे तो देखिए ये साइज होता है एक्चुअल में 300 बाय 300 का। बट जब हम इसको ऑन कर देते हैं, ओके, जब इसको हम ऑन कर दे रहे हैं और यहां पे अगर मैं इसको वापस 200 कर दूं जो कि पहले था, और मैं करूं सेव एंड सेव करने के बाद वापस चलें यहां पे एंड यहां करूं मैं ओपन, अभी तो आपका 200 बाय 200 है, बट जैसे हम करेंगे क्लिक, क्लिक करने के बाद देखिए इसका साइज कितना, it means कि वो एड ऑन कर रहा है, वो एक सेपरेट आपको हाइट एंड विड्थ नहीं दे रहा, वो प्रीवियस वाली आपकी विड्थ एंड हाइट को एड ऑन कर रहा है न्यू हाइट एंड विड्थ के अंदर। ओके, तो यही है आपके दोनों methods, resize to and resize by. Hope आपको समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अब नेक्स्ट हम क्या पढ़ने वाले हैं वो भी एक बार देख लेते हैं गाइस। सो गाइस नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे आपका जावास्क्रिप्ट के अंदर scroll by and scroll to के मेथड को कि किस तरीके से ये दोनों मेथड्स वर्क करते हैं जावास्क्रिप्ट के अंदर, theory and practical. Thanks for watching this video. जब तक के लिए till then bye bye guys.